ये क्या माजरा है साइकल में पैसा तिल्लू ने छुपाया होगा और अज हिसाब किताब बराबर होगा इससे तुम ही बताओ मैं दुकान बंद कर दूँ क्या हूँ अस्ताद? एक हफता हो गया गल्ले से पैसे गईब हो रहे हैं आई तो हादी हो गई पूरा गल्ला खाली हाए और उसके पास है कुछ पैसे इस तरह के मिले हाए ये किसकी हरकात होगी? क्या मतलब किसकी? मेरे काउंटर पे तुम दोनों के इलावा और कोई नहीं आता जरूर मेरे गल्ले से पैसे तुम दोनों उठा रहे हो उस्ताद आपको गलत फहिमी होई है भला हम ऐसा क्यूं करेंगे? मेरे सामने भोला बनने की आइक्टेंग ना करो जरूर ये तुम दोनों की हरकाता है खड़े हो जाओ मैं तुम दोनों की जेबे चेक करूँगा हाँ कार ले चेक भाई साब ये कार कितने किया है पंदरा हजार की क्या-क्या फीचर है इसमें भाई साब फीचर का तो ऐसे पूछा जैसे बड़ी गाड़ी खरीद रहे हो ये तो खिलोना है फिर भी खिलोने के इसाब से जो फीचर है वो बता दें ये तो मेरा दिमोक चाड़ रहा है तू जाके फीचर बता सुन जाब तक ये फीचर बताता है तू इसे जल्दी से ठीक करके दोनु अंदर आजो तलाशी लेनी आए भाई साब साब से पहला फीचर इस खिलोना कार में भी चाबी लगती है नबर टू आगे पीचे करने के लिए इसका गेर है पीचे? आगे नबर तीन इसमें बड़ी गारी वाला हार्न लगा हुआ है और नबर चार इसमें एकसीलेटर भी लगा हुआ है नबर पांच MP3 सिस्टम बिलियोटोत लगा के गाने सुने तो फिर इतने सारे फीचर देख के आपको कैसा लगा क्या ही फीचर है? मज़ा आगिया तो फिर पैसा निकाले मैं इसे पैक करूँ भाई साब पैसे तो नहीं है दो साल की किस्ट कर दे बग साले टेम जाय कर दिया ये तो ये किस्ट पे समाँ देने वाई दुकान लग दिया निकल साला सच सच बता गले पे हाथ साफ तुने किया है ना बकवास बंद कर तुछ से सीनियार हूँ ये बात मज़े तुम से पूछनी चाहिए माजरत जनाब मैंने आपको पूरा पंदराज हो दिया था इस सैकली का ये तो बस दो साल चली ओए हुआ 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 पंदरो सोर पाय वाली सैकल सिर्फ दो साल चली जी हाँ भाईजान अब आप ही बताएं से साले बताऊंगा तो तुझे मैं दो साल चला लिया, अब क्या तुरे इसे सारी सिंदगी चलाना था? दफ़ा हो जावरना तु पिटे का हमारे हाथ हो तू अपनी जेबें चेक करा अभे ये क्या है? तेरे इतनी हिम्मद उस्ताद कितनी इजब करता था तेरी? सीनियर था तू हम सब का और तरे ये काम है? उस्ताद कसम उठवा ले, ये पैसा मैंने खुद अपनी जेब में नहीं डाला जरूर ये इसकी हरकाता है हे, उस्ताद, चाही कहरा है ये इसने ये पैसा अपनी जेब में अपने हाथ तुसे नहीं डला इसने तो सैकल में डाला था उस्ताद को मुझे शक्क होने लगा है इसलिए मैंने पैसा इस पैम में चुपा दिया है एक घंटे बाद उस्ताद शादी पे जाएगा उसके बाद आके सीट उपर उठाके पैसे निकाल लेना साले अब तुझे उसी पैप के अंदर गुजाओंगा